एहसास संस्था द्वारा कोविड 19 महामारी के चलते सोलन शहर में आवारा पशुओं को हर रोज भोजन की व्यवस्था की जा रही है, जिसमें संस्था के कुछ सदस्य गाड़ी में शहर के विभिन्न इलाकों में जाते हैं, जैसे कि पुराना डीसी ऑफिस, नया DC office, hospital road, tank road, circular road, mall road, Jonazi road आदि क्षेत्रों में आवारा पशुओं को भोजन उपलब्ध कराया जाता है। एहसास संस्था के पदाधिकारियों ने उन सभी लोगों का धन्यवाद किया है जो कि इस नेक कार्य में उनका बढ़ चढ़कर सहयोग कर रहे हैं। उन्होंने वित्तीय सहायता तथा राशन देकर सहायता पहुंचा रहे हैं। संस्था का कहना है कि यह तभी मुमकिन हो पाया है क्योंकि सरकार ने उन्हें पूरा सहयोग दिया। संस्था के संस्थापक श्वेता डोभाल ने बताया कि उन्हें केवल तीन लोगों को गाड़ी में ले जाने की अनुमति मिली है, परंतु उनके बाकी सभी वॉलेंटियर्स अपने अपने इलाके में बेसहारा पशुओं को खाना खिलाने में उनका पूर्ण सहयोग कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने बताया कि अब वह खाना खिलाने के साथ साथ आवारा कुत्तों को पेट पैराडाइज के डॉक्टर राजेंद्र गौतम की मदद से एंटी रेबीज वैक्सीन भी लगा रहे हैं, जिसमें उनका साथ शहर के कई डॉग लवर दे रहे हैं। एहसास संस्था के कुछ सहयोगियों ने बताया कि वह पहले एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट के पास गए थे ताकि शहर के सभी आवारा डॉग्स को एंटी रेबीज वैक्सीन लग सके, परंतु विभाग के पास वैक्सीन मौजूद नहीं थी, जिस कारण उन्होंने अपने और अपने सहयोगियों के खर्चे से यह कार्य शुरू किया। पीएलटीवी के लिए सोलन से अमरप्रीत सिंह की रिपोर्ट।